नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे Motor और इंजन के बीच में क्या डिफरेंस होता है। हमने कुछ फैक्टर को कंसीडर किया है जिसके आधार पर देखेंगे कि कैसे ये दोनों डिवाइस एक दूसरे से अलग होते हैं और दोनों डिवाइसेस का जो मैकेनिज्म है वो अलग-अलग होता है और दोनों डिवाइसेस में अलग-अलग टाइप के कंपोनेंट्स की अरेंजमेंट होती है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि इन दोनों डिवाइसेस का मेन कार्य क्या होता है। जो Motor होती है यह इलेक्ट्रोमैकेनिकल डिवाइस होता है और एक प्रकार से ये रोटेटिंग डिवाइस होता है और इसका काम होता है जो इलेक्ट्रिकल जो एनर्जी हम Motor को सप्लाई करते हैं उसको मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करना, रोटरी मोशन में उसको कन्वर्ट करना। और जो इंजन होता है यह एक मैकेनिकल डिवाइस होता है और एक रेसिप्रोकेटिंग डिवाइस होता है और इसमें जो मेन कार्य इंजन का होता है वो होता है जो फ्यूल की जो केमिकल एनर्जी होती है उसको मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करना, या कह सकते हैं वेरियस फॉर्म ऑफ एनर्जी को मैकेनिकल पावर में कन्वर्ट करना। क्योंकि जो कंबशन इंजन होते हैं वहाँ पर जो हीट होती है उसको ट्रांसफॉर्म किया जाता है मैकेनिकल पावर में, और जो हाइड्रोलिक इंजन होते हैं वहाँ मैकेनिकल एनर्जी को प्रोड्यूस किया जाता है प्रेशराइज्ड फ्लूइड, फ्लूइड से। अब बात करते हैं पावर सोर्स या फ्यूल की। Motor को रन करने के लिए हमें इलेक्ट्रिसिटी की आवश्यकता होती है और इंजन को रन करने के लिए हमें फ्यूल की आवश्यकता होती है। अगर पेट्रोल इंजन है तो पेट्रोल की, अगर डीजल इंजन है तो डीजल की। उसके बाद है लुब्रिकेशन। Motor के केस में हमें इसके कंपोनेंट्स को लुब्रिकेट करने की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन इंजन के केस में हमें लुब्रिकेशन की आवश्यकता होती है, क्योंकि इसमें जो कंपोनेंट्स होते हैं वो कॉन्टिन्यूसली रन करते हैं और उनके बीच के फ्रिक्शन को कम करना होता है। जैसे इंजन में हम यूज़ कर सकते हैं वेट सम्प लुब्रिकेशन यूज कर सकते हैं, dry sump lubrication, splash lubrication, mist lubrication system को टू स्ट्रोक इंजन में यूज किया जाता है। तो ये कुछ लुब्रिकेशन सिस्टम है जिसको हम यूज कर सकते हैं। उसके बाद है पार्ट्स अरेंजमेंट। Motor के केस में अगर हम बात करते हैं, इसमें कोयल और रोटर की अरेंजमेंट होती है या स्टेटर या रोटर की अरेंजमेंट होती है, जबकि जो इंजन होता है इसमें जो मेन कंपोनेंट होते हैं वो पिस्टन होता है, सिलेंडर होता है, इसके अलावा इसमें कनेक्टिंग रोड भी लगी होती है। तो ये कुछ इसके मेन कंपोनेंट्स रहते हैं। तो अलग-अलग कंपोनेंट की अरेंजमेंट होती है दोनों ही डिवाइसेस में। उसके बाद बात आती है वेट की। अगर आप देखें इक्वल पावर के लिए अगर हम वेट की, अ, कंपैरिजन करें दोनों डिवाइसेस में, तो जो इंजन होता है वह Motor से ज़्यादा हैवी होता है और जो Motor होती है वो इंजन से हल्की होती है, लाइट होती है।
उसके बाद है साउंड। जो motor होती है उसकी जो साउंड है वो बहुत कम होती है, लेकिन जो इंजन जब एनर्जी का कन्वर्जन करता है तो उस समय बहुत सारी जो साउंड है उसको ये प्रोड्यूस करता है। तो कह सकते हैं इंजन नॉइसी होते हैं और motor ज़्यादा नॉइसी नहीं होती। एफिशिएंसी, एफिशिएंसी की बात करते हैं तो motor की एफिशिएंसी इंजन के मुकाबले ज़्यादा होती है, क्योंकि इसमें जो परसेंटेज होती है लोस्ट पावर की वो मिनिमम होती है, लेकिन जो इंजन की एफिशिएंसी motor के मुकाबले कम होती है। उसके बाद बात आती है एप्लीकेशन की कि दोनों डिवाइसेस को कहाँ कहाँ यूज किया जाता है। Motor को हम वॉशिंग मशीन में यूज कर सकते हैं, वैक्यूम क्लीनर में यूज कर सकते हैं, होइस्ट में यूज कर सकते हैं, लिफ्ट्स में यूज कर सकते हैं, कंप्रेशन में, कंप्रेसर में, लेथ मशीन पर, कन्वेयर सिस्टम में, ग्राइंडर इत्यादि पर इसका यूज किया जाता है। अगर इंजन की बात करते हैं तो ऑटोमोटिव जितने जैसे कार है, बसेस हैं, ट्रक्स हैं, मोटरसाइकिल पे यूज़ कर सकते हैं, ट्रेन्स में इसका यूज किया जाता है, लार्ज शिप्स में इसका यूज किया जाता है। और जो motor होती है मेनली इसके मुख्यतः जो बेसिक दो टाइप होते हैं, DC MOTOR और AC MOTOR. एसी को अल्टरनेटिंग करंट से चलाया जाता है, DC MOTOR को डायरेक्ट करंट से चलाया जाता है। AC MOTOR को INDUCTION MOTOR कहते हैं। और रेसिप्रोके जो इंजन होते हैं ये इंटरनल कंबशन इंजन हो सकते हैं या स्टीम इंजन हो सकते हैं। तो दोस्तों आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया motor और इंजन के बारे में, और जैसा बात की कि motor एक इलेक्ट्रोमैकेनिकल डिवाइस है और इंजन एक मैकेनिकल डिवाइस है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए टॉपिक के साथ, एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।